हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे रामधारी सिंह दिनकर जी का जीवन व साहित्यिक परिचय। ये आपके बोर्ड एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राष्ट्र कवि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म 23 सितंबर सन 1908 ईस्वी में बिहार के मुंगेर जिले के सिमरिया नामक ग्राम में हुआ था। इन्होंने बीए तक ही शिक्षा प्राप्त की। 24 अप्रैल 1974 ईस्वी में इनका स्वर्गवास हो गया। अब पढ़ते हैं साहित्यिक परिचय। रामधारी सिंह दिनकर छायावादोत्तर एवं प्रगतिवादी कवियों में सर्वश्रेष्ठ कवि थे। दिनकर जी ने राष्ट्र प्रेम, लोक प्रेम आदि विभिन्न विषयों पर काव्य रचना की है। इन्होंने सामाजिक, आर्थिक व शोषण के खिलाफ कविताओं की रचना की। दिनकर जी की काव्यात्मक प्रतिभा के कारण इन्हें क्रांतिकारी कवि के रूप में प्रतिष्ठा मिली। इन्होंने रश्मिरथी एवं कुरुक्षेत्र जैसी रचनाओं में अपनी जिस प्रतिभा का परिचय दिया है वह हमेशा याद किया जाएगा। दिनकर जी की गद्य रचनाओं में उनका विराट ग्रंथ संस्कृत के चार उपाध्याय उल्लेखनीय है। अब पढ़ते हैं रचनाओं की तरफ। दिनकर जी ने गद्य एवं काव्य दोनों क्षेत्र में कार्य किया है। अब बढ़ते हैं रचनाएं। रेणुका, हुंकार, कुरुक्षेत्र, रसवंती, उर्वशी, नीलकुसुम, सामधेनु, सीपी और शंख। यहाँ पर हमने आपको आठ रचनाएं बताए हैं, लेकिन आपको बोर्ड एग्जाम में चार या पांच लिखनी होती हैं। ये वीडियो क्लास 12th के स्टूडेंट के लिए बनाया गया है। अगर आप सामान्य हिंदी से पढ़ रहे हैं तो आपको साहित्यिक परिचय और रचनाएं लिखनी होती है, आपको जीवन परिचय नहीं लिखना होता है। ऐसी ही वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.